क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि two x upon one plus x square का Integration कितने के बराबर होगा। इसमें यह कहा जा रहा है कि निम्नलिखित फलनों के समाकलन ज्ञात कीजिए। हम लोग को बहुत सारे क्वेश्चन दिए जाएंगे और उनका सबका हमको क्या करना है, एक तरीके से Exercise 7.2 में हमको समाकलन ज्ञात करना है। तो करेंगे क्या कि integration of two x upon one plus x square d x को प्रतिस्थापन विधि से ही हल करेंगे। और इसके लिए हम लोग इस जो भी चीज़ है दी गई है इसको हम लोग एक कैपिटल I मान के चलते हैं। Integration का कैपिटल लेटर I है, इसलिए इसको हम लोग मान के चल रहे हैं कि ये एक आई के बराबर है, I equal to integration of two x upon one plus x square d x. अब प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना चाहते हैं तो हमको लिखना पड़ेगा सॉल्यूशन में कि माना, अब हमको मानना पड़ेगा क्या चीज़ माने, तो अगर हम टू एक्स को टी मानते तो जब हम लोग इसका डिफ्रेंसिएशन करते तो टू एक्स का तो हमको टू मिल जाता, लेकिन यहाँ पे इसका कहीं यूज होने वाला नहीं है। नीचे हमारा वन प्लस एक्स स्क्वायर के रूप में है, ठीक है। तो अगर हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को ही अगर टी के बराबर मानते हैं, ठीक है, तो इससे देखिए हमको क्या फ़ायदा मिलने वाला है। अगर हम लोग इसका डिफ्रेंसिएशन करते हैं, माने अवकलन करते हैं, तो वन का तो जीरो होगा और इसका मिल जाएगा हमको टू एक्स के बराबर, जबकि यहाँ पे ये दिया हुआ है, ठीक है। इसलिए हम वन प्लस एक्स स्क्वायर को ही हम लोग क्या मान के चल रहे हैं, टी मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग इन, इसके दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, तो लिख लेंगे x के सापेक्ष अवकलन करने पर, अवकलन करने पर हम लिखेंगे वन का तो जीरो होगा और टू एक्स स्क्वायर का लिख लेंगे two x is equal to, इसको लिखेंगे d t upon d x, ठीक है। लेकिन हम लोग कोशिश करेंगे कि हमारा two x into d x दिख रहा है, इस डी एक्स का अगर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दें तो हम लिख सकते हैं इसी को क्या, two x into d x is equal to d t. इसको आप मान लीजिए इक्वेशन नंबर फर्स्ट और इसको मान लीजिए इक्वेशन नंबर सेकंड, और यही दोनों वैल्यू प्रतिस्थापित करिए इस वाले इक्वेशन में। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं I is equal to integration of two x into d x के जगह पे हम डी टी लिख सकते हैं, तो लिख लीजिए डी टी और अपॉन वन अपॉन इस पूरे के जगह पे क्या लिख सकते हैं टी, तो लिख देंगे वन अपॉन टी। और हम जानते हैं कि Integration ऑफ फार्मूला हम लोग जानते हैं कि integration of one upon x with respect to x किसके बराबर होता है, तो लॉग एक्स के बराबर होता है, और एक इसमें कांस्टेंट टर्म सी ऐड कर देते हैं, ठीक है। उस हिसाब से तब हम लोग अगर इसका Integration करें तो लिख लेंगे I is equal to log t और प्लस एक कांस्टेंट टर्म सी ऐड कर देंगे। यहाँ पे लॉग के साथ जो भी हम लोग वैल्यू लिख रहे हैं इसको ये साथ मॉड लगा रहे हैं, क्योंकि लॉग जो है नेगेटिव नंबर के लिए पॉसिबल नहीं है, ये हमेशा पॉजिटिव नंबर के लिए, इसलिए हम लोग यहाँ पे मॉड लगा देते हैं, ठीक है। अब हम लोग को करना क्या है, बस इक्वेशन फर्स्ट से t की वैल्यू यहाँ पुट कर दीजिए, तो लिखेंगे I is equal to log और टी के जगह पर लिख सकते हैं वन प्लस एक्स का स्क्वायर का मॉड और प्लस सी। और इस तरीके से हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया कि कैसे हम लोग Integration निकाल सकते हैं two x upon one plus x square का एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो बहुत आसान है, आप लोग इसको एक बार और देख लीजिएगा। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे।